हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope you all are very well and आपकी पढ़ाई अच्छी चल रही होगी। दोस्तों, काफ़ी सारे लोगों की ये डिमांड थी कि इस चैप्टर्स को बनाया जाए, तो मैंने इस सीरीज़ में ज्योग्राफी के तीन इंपॉर्टेंट चैप्टर्स को एक साथ इंक्लूड किया है। तो इस चैप्टर्स की खासियत ये है कि इसमें airport, रेलवे जोन और आपके जो भी HIGHWAYS होते हैं उनसे जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं एग्ज़ाम में, एग्ज़ाम ओरिएंटेड ही इसको कंपाइल किया गया है। एक भी फालतू का फैक्ट नहीं है। साथ में मैप को भी इंक्लूड किया गया है। मैप के साथ पढ़ने का सबसे अच्छा फ़ायदा ये होता है कि आप उसे देख लेंगे तो आप उसे भूलेंगे नहीं। भूलने से, भूलने में सबसे ज़्यादा हाथ होता है नहीं रिवीजन करना और बार-बार नहीं पढ़ना। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, साथ ही साथ अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले रेलवे जोन से हम लोग शुरुआत करेंगे और जो रिसेंट का रेलवे जोन बना है वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ इस पूरे सीरीज को आप देखते हैं तो आपके तीन क्वेश्चन, दो से तीन क्वेश्चन जरूर आते ही आते हैं हर एग्जाम में, तो इसको लास्ट तक जरूर देखिए। चलिए पहला क्वेश्चन है सेंट्रल रेलवे। सेंट्रल रेलवे का Headquarter कहाँ है? जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिस तरीके से उसी तरीके से हमने बनाया। सेंट्रल रेलवे का Headquarter है मुंबई, ठीक है, तो आपको ये याद रखना। मुंबई में दो जोन है तो आपको ये याद रखना। वेस्टर्न रेलवे की अगर बात की जाए तो ये है मुंबई चर्च गेट। दोनों में डिफरेंस समझिए। जो सेंट्रल रेलवे है मतलब मध्य रेलवे, इसकी है मुंबई, और वेस्टर्न रेलवे चर्च गेट में है, जिसमें वेस्ट में जाएगा वो चर्च के पास जाएगा। इस तरीके से आप सोचेंगे, क्योंकि मुंबई बहुत बड़ा है इसलिए ये दो जोन का वहाँ पे ज़रूरत है। चलिए तो अगला देखते हैं ईस्टर्न रेलवे। ईस्ट, इस सबको हम मैप के द्वारा भी समझेंगे। ईस्टर्न रेलवे का Headquarter है कोलकाता और साउथ ईस्टर्न रेलवे का भी Headquarter है कोलकाता, ठीक है। तो ईस्टर्न रेलवे सबसे पहले इंडिया में ईस्ट, ईस्ट पार्ट में बना भी था, और साउथ ईस्टर्न रेलवे की अगर बात करें तो इसका भी Headquarter है कोलकाता। इस दोनों को मैंने इसलिए एक जगह लिखा है ताकि आप आराम से एक जगह रख के इसको याद कर सकें। साथ ही साथ इसको याद करने के ट्रिक्स भी मैं आपको बताऊंगा। East central railway, east central railway की अगर बात करें तो, तो यहाँ आप देख सकते हैं ईस्ट कोस्ट रेलवे, पूर्व तटीय रेलवे, इसका मुख्यालय कहाँ है तो भुवनेश्वर। भुवनेश्वर कहाँ है? उड़ीसा में। ये भी ईस्टर्न इंडिया का पार्ट है, तो आप याद रखेंगे। ईस्ट इंडिया के मैंने तीन देख लिए, eastern railway, south eastern railway Kolkata, east coast railway Bhubaneswar, coastal railway जो है तटीय इलाके का। अब आते हैं नॉर्दर्न रेलवे। नॉर्दर्न रेलवे का है न्यू दिल्ली। आप याद रखना सीधे उत्तर लगा है तो न्यू दिल्ली होगा। अब आते हैं नॉर्थ सेंट्रल रेलवे।
उत्तर मध्य रेल, ये आपको बहुत लोग पता भी होगा, जो यूपी वाले हैं उनको याद रखना चाहिए क्योंकि मोस्ट चांस है इसी क्वेश्चन को पूछे जाने का। तो नॉर्थ सेंट्रल रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? इलाहाबाद में। और नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे, अब यहाँ से ट्रिक्स मैं बताऊंगा आपको कैसे याद करना है, क्योंकि इतने ज़्यादा हो जाएंगे कि आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो मैंने इसका ट्रिक बनाया था नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे जयपुर, ये है नॉर्थ का है लेकिन वेस्ट में है, तो वेस्टर्न इलाके में जयपुर है, राजस्थान की राजधानी। तो इसको याद करना है ऐसे N W Jai, N W Jai, north west Jai. अब जो हिंदी वाले बच्चे हैं उनको भी मैं सजेस्ट करूंगा कि इंग्लिश में ही पढ़े। अगर आपको हिंदी में ही पढ़ना है तो नॉर्थ उत्तर पश्चिम रेलवे, उत्तर पश्चिम जय, ऐसे आप याद कर लीजिए। अगला जो है नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे, आप यहाँ देख सकते हैं नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे, पूर्व उत्तर पूर्व रेल, ये क्या है? गोरखपुर। गोरखपुर कहाँ है? बिहार में। तो नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे का मुख्यालय कहाँ होगा? Gorakhpur, Bihar. North eastern railway ये बिहार के बच्चों को मैक्सिमम पता है, तो ये भी याद होता है। एन डब्ल्यू जाए जरूर याद रखिएगा। नॉर्थ ईस्टर्न फ्रंटियर, देखिए यहाँ फ्रंटियर लगा है, तो फ्रंटियर का क्या मतलब है? फ्रंटियर जो फ्रंट में है और जो जिनकी बाउंड्रीज दूसरे से लगती है, इसलिए इसमें फ्रंटियर वर्ड यूज होता है। तो ये जो है असम राज्य की गुवाहाटी में इसका Headquarter है। तो चूंकि फ्रंटियर लगा तो आपको गुवाहाटी याद रखना है। अगर उधर कोस्ट लगता तो उधर क्या था? भुवनेश्वर। ईस्टर्न कोस्ट रेलवे वो भुवनेश्वर में था। तो ये सारे अपने दिमाग में आप सेट करिए अलग से, आपको जरूर याद हो जाएगा। साउदर्न रेलवे की बात करें तो शायद साउदर्न रेलवे मतलब एकदम नीचे साउथ का, तो चेन्नई। और इसी साउथ साउथ में एक और भी रेलवे Headquarter न्यू बना है, वो भी हम देखेंगे, जो कि एग्जाम करंट करंट के दृष्टि से भी बहुत इंपॉर्टेंट है और ऐसे भी आपको जानना चाहिए। और साउथ सेंट्रल रेलवे की अगर बात करें तो सिकंदराबाद, मैं इसमें बहुत कंफ्यूज हो जाता था, इसलिए मैंने इसका ट्रिक बनाया एस सी सिकंदरा। आप इसे आराम से याद कर सकते हैं, एस सी सिकंदरा में भी एस सी है और एस सी ऐसे भी सिकंदरा, तो आपको ये याद हो जाएगा S C Sikandra, N W जय। और बाकी का तो मैं बता ही रहा हूँ कैसे याद करना है। जहाँ कोस्ट लगेगा वहाँ भुवनेश्वर, जहाँ फ्रंट लगेगा वहाँ गुवाहाटी। तो आप ऐसे दिमाग में सेट कीजिए। साउथ वेस्टर्न रेलवे, अब देखिए मैंने इसको याद किया था जैसे एन डब्ल्यू जय था, उसी तरीके से इसको मैंने याद किया था S W H. S W H से याद करने का फ़ायदा क्या है, आपको एक और कोई है ही नहीं एच से और इस तरीके का, तो साउथ वेस्टर्न हो जाएगा एस डब्ल्यू से। साउथ मतलब दक्षिण, वेस्ट मतलब पश्चिम, तो दक्षिण पश्चिम रेलवे आप तो ऐसे याद कर लीजिए दक्षिण पश्चिम एच। अगर हिंदी वाले हैं तो इस तरीके से सेट कीजिए, हर चीज़ को हिंदी में बस ट्रांसलेट कर लेना है आपको। तो साउथ वेस्टर्न रेलवे का हुबली, देखिए हिंदी में अगर याद करेंगे तो कंफ्यूज ज़्यादा होंगे, इसलिए आप कोशिश कीजिए इंग्लिश में याद करने की। South western railway Hubli, south east central railway Bilaspur, south east central railway, इस चीज़ को समझिए ज़रा।
इसको मैंने इस तरीके से ट्रिक बनाया था, साउथ ईस्टर्न सेंट्रल, दक्षिण पूर्व मध्य railway, S E C Bilas, S E C Bilas, S C Sikandra और S, S E C Bilas. S C का क्या था? सिकंदराबाद था, लेकिन एस ई सी जो है इसमें ई लग गया, वो बिलास हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है। वेस्ट सेंट्रल रेलवे, तो इसका मैंने बनाया था west central, west central W C Jabal, W C Jabal, west central railway. कोई भी एग्जाम में इसे एक भी सवाल आपसे नहीं छूट सकता है अगर आप मेरे इस बताए तरीके को आप फॉलो करते हैं। वेस्ट सेंट्रल का कहाँ Headquarter है? जबलपुर। आप इसको नोट कर सकते हैं, आप इसको नोट करने से इसको याद कर सकते हैं। साथ ही साथ इसकी PDF पूरी मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल, जिसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में दिया रहेगा, वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं, उस पर दे दूंगा, वहाँ देखिए। और साथ ही साथ हमारे इस चैनल पे और भी ढेर सारे सारे सब्जेक्ट्स के प्लेलिस्ट हैं, सारे एंट्रेंस के प्लेलिस्ट हैं अलग अलग, वहाँ जाके आप विजिट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में सबके लिंक मैं दे दूंगा। West central W C Jabal, S E C, S E C, S E C का क्या था बताइए बताइए? साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे का था Bilaspur, S C Secunderabad, S W H मतलब हुबली। आप मैं बोल रहा हूँ पांच बार इसको रिवीजन करेंगे, ऑटोमेटिकली आपको याद हो जाना है। Western railway Mumbai Churchgate, western railway Mumbai Churchgate मैं बता चुका हूँ पहले ही, तो इस तरीके से आपको याद रखना। मुंबई में दो है। कोंकण रेलवे, अब कोंकण रेलवे क्या है इसका हम लोग मैप में भी देखेंगे। कोंकण तट जो है, मैप अगर आपने जानते होंगे, कोंकण तट गोवा वाले इलाके में पाया जाता है, तो इसका भी Headquarter नवी मुंबई में है। नवी मुंबई वहाँ पे जो है वहाँ भी, तो तीन हो गया, वेस्टर्न रेलवे, सेंट्रल रेलवे और कोंकण रेलवे, तीनों का Headquarter नवी मुंबई में है। सत्रह क्वेश्चन जो है वो है मेट्रो रेलवे, तो ये आपको कोलकाता है इसलिए आपको पता होगा। दिल्ली में भी मेट्रो रेलवे, तो उत्तर प्रदेश में भी मेट्रो रेलवे है, तो आपको इन सब का करंट अफेयर के सामने मैं बताता हूँ। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है वो साउदर्न कोस्ट रेलवे जोन जो है वो एक नया बना है अठारह नंबर, उसको जरूर याद रखिए। ये जो है साउदर्न कोस्ट मतलब दक्षिण तटीय रेलवे मुख्यालय, दक्षिण तट, दक्षिण तटीय रेल का मुख्यालय कहाँ होगा? विशाखापत्तनम। और ये न्यूली फॉर्म्ड है, मैंने यहाँ लिखा भी है, सबसे नया बना है, तो इसको जरूर याद रखिए। और इसको मैं मोस्ट वीवीआई के कैटेगरी में रखा हूँ, एम वीवीआई। तो मैंने जिस भी तरीके से आपको बताया है आप उसको फॉलो करते हैं तो आप भूलेंगे नहीं। और अब आते हैं मैप से इन सब चीज़ को देखते हैं। मैप में देखने का सेम चीज़ है लेकिन अलग तरीके से दिखाया गया है। आप अगर समझेंगे तो आप देख सकते हैं नॉर्दर्न रेलवे यहाँ दिल्ली मार्क किया हुआ है, और गोरखपुर क्या है आपको मैं बता चुका हूँ। ईस्ट सेंट्रल रेलवे इसका हाजीपुर है, यहाँ आप देख सकते हैं। और गोरखपुर में क्या था, यहाँ मैंने गोरखपुर है, इलाहाबाद है, इलाहाबाद नॉर्थ सेंट्रल रेलवे, और North eastern railway Gorakhpur. ये सब मैप दिखाने का मतलब इसलिए है क्योंकि जो जोन जिस इलाके में है उस आपके दिमाग में वो सेट हो जाएगा। अभी हम लोग यहाँ देख रहे थे कोलकाता, हमने देखा था ईस्टर्न रेलवे भी है और ईस्टर्न रेलवे का मुख्यालय कोलकाता में है और उसके साथ साथ कौन से मुख्यालय का कोलकाता में था, साउथ ईस्टर्न रेलवे का, दोनों का Headquarter मुंबई, अ, कोलकाता में है। सबको मैंने एक जगह लिखा भी है। जबलपुर मैंने बताया था अभी थोड़ी देर पहले, जबलपुर में किसका मुख्यालय है, तो जबलपुर में वेस्ट सेंट्रल रेलवे। देखिए सेंट्रल में भी है और वेस्ट में भी है, तो ये जबलपुर में है। साथ ही साथ मुंबई यहाँ देख सकते हैं, तीन मुंबई में Headquarter मैंने बताए। कोंकण रेलवे का, कोंकण रेलवे यहाँ लिखा हुआ है पेन से अलग से, इतना मेहनत करके मैं बनाया हूँ। इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और दोस्तों में शेयर भी कीजिए। रोहा से मंगलुरु तक कोंकण रेलवे जाता है, क्वेश्चन ये भी पूछा गया इसलिए मैंने यहाँ लिख दिया है, रोहा से मैंगलोर तक, और इसकी मुंबई, नवी मुंबई में Headquarter है। साथ ही साथ वेस्टर्न रेलवे और सेंट्रल रेलवे दोनों का मुख्यालय मुंबई में है, तीन रेलवे मुख्यालय मुंबई में हो गए। अब आते हैं साउदर्न रेलवे जो है वो चेन्नई में है, और यहाँ विशाखापत्तनम आप देखेंगे तो विशाखापत्तनम में क्या है, विशाखापत्तनम में साउदर्न कोस्ट रेलवे का मुख्यालय है। चेन्नई यहाँ पे देख लिए, विशाखापत्तनम आपने देख लिया। सिकंदराबाद अगर आपने देखा होगा, सिकंदराबाद में जो है साउदर्न सेंट्रल मतलब दक्षिण मध्य रेलवे का मुख्यालय सिकंदराबाद में है। तो ये सब यहाँ पे लिखा भी हुआ है, आप देख सकते हैं। हुबली का मैंने बताया था S W H southern west south western railway मतलब दक्षिण पश्चिम रेलवे। तो ये सारे आपको इस तरीके से याद हो जाएंगे, बहुत ही ईजी हो जाता है। तो चलिए नेक्स्ट फेज पे हम देखेंगे। नेक्स्ट में क्या है, हाईवेज इन इंडिया। देखिए दोस्तों, हाईवे से जितने सवाल पूछे जाते हैं सिर्फ हम उन्हीं को कवर करेंगे, फालतू का एक भी नॉलेज हम लोग इसमें नहीं देखेंगे और उन सब चीज़ों को ही पढ़ेंगे जो कि पूछे गए हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हाईवे के साथ। दोस्तों हाईवे शुरू करने से पहले रेलवे से जो क्वेश्चन जिस तरीके से पूछे गए हैं उनके स्टैटिक फैक्ट्स को हम लोग देख लेते हैं। मुख्यालय तो हमने देख लिए, रेलवे से सबसे ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं। सबसे पहले रेलवे कहाँ से कहाँ तक चला था, तो 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन आपको याद रखना है। ये मुंबई के मुंबई में चला था सबसे पहले रेलवे और 34 किलोमीटर तक चला था, ये आपको याद रखना है। बोरी बंदर और थाने के बीच, बोरी बंदर और थाने के बीच, ये याद रखना है। साथ ही साथ रेलवे का राष्ट्रीयकरण कब किया गया, तो ये 1950 में किया गया राष्ट्रीयकरण 1950। और रेलवे बोर्ड कब बनाया गया, 1905। अभी हाल ही में रेलवे बोर्ड के चेयरमैन जो थे उनका कार्यकाल फिर से बढ़ा दिया गया है और वो कौन है, तो वी के यादव है। आप मेरे डेली करंट अफेयर्स अगर देखते होंगे तो उसमें आपको मैं बताता भी हूँ, वी के यादव रेलवे बोर्ड के चेयरमैन है। साथ ही साथ कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें देखते हैं। मेघालय को रेलवे से रिसेंटली 3-4 साल पहले उसको लिंक कर दिया गया है। साथ ही साथ अभी ट्रेन 80 जो है, ट्रेन 80 ये भारत का सबसे गतिमान ट्रेन है, 180 किलोमीटर की रफ्तार तक जा सकता है और रन कर रहा है अभी। साथ ही साथ आपको याद रखना चाहिए भारत का पहला प्राइवेट ट्रेन जो था तेजस ट्रेन, और तेजस दोनों ट्रेन कहाँ से कहाँ तक चली है मैंने आपको बताया है अपने वीडियो में।
तो ये जो है तेजस और टीएटी जरूर याद रखिएगा, ये सब करंट अफेयर्स की चीज़ें हैं। तो मेघालय भी हो गया, अपने उसके रेल लिंक का नाम है दुधनोई मेदी पत्थर, दुधनोई मेदी पत्थर जो है मेघालय से लिंक कर दिया गया है। अब आते हैं ग्रीन इनिशिएटिव भी रेलवे में बायो टॉयलेट के लिए शुरू किया गया है और आपको बता दिया गया है नेशनलाइज 1950 में। रेलवे के तीन तरह के आ, मीटर के गॉज होते थे, ब्रॉड गॉज, नैरो गॉज और मी, और मीटर गॉज। तो ब्रॉड गॉज जो होता था वो 1.676, इसको याद रखिएगा। मीटर तो 1 मीटर के बराबर होता था। नैरो की बात करूं तो 0.762 एंड 0.610, 610 या फिर 0. पॉइंट, देखिए सबसे बड़ा जो है वो याद रख सकते हैं आप 1.676 और 1 मीटर का जो है उसको याद रखने की जरूरत नहीं है। सबसे छोटा जो है वो क्या है 0.762, आप यही याद रखिए, सबसे बड़ा और सबसे छोटा, तो इससे जो है आपको याद रहेगा। ये सारे सवाल पूछे जाते हैं। और सबसे रिसेंट का मैंने बताया कौन सा जोन है, उसको जरूर याद रखिएगा, विशाखापट्टनम का। अब आते हैं हाईवे पे। हाईवे के बारे में कुछ खास बात जानते हैं। हाईवे बहुत ही ज़्यादा अपने देश का लाइफ लाइन है एक तरीके से, जो भी क्वेश्चन हाईवे से पूछे जाते हैं उन्हें हम देखेंगे। तो सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, अप्रॉक्स टू परसेंट रोड नेटवर्क का है, लेकिन चालीस परसेंट बोझ वहन करता है, तो ये सबसे ज़्यादा जरूरी है। दोस्तों ये वीडियो बड़ा हो सकता है क्योंकि इसमें तीन चैप्टर मैंने एक ही वीडियो में कंक्लूड किया है। लॉन्गेस्ट हाईवे जो है वो नेशनल हाईवे 44 है, श्रीनगर से कन्याकुमारी, मतलब उत्तर भारत से सीधे दक्षिण भारत तक मैप के सहारे भी हम लोग देखेंगे। शॉर्टेज जो है एन एच फोर्टी सेवन ए जो है कुंदनौर से वेलिंगटन आइलैंड पुडुचेरी तक ये जाता है, एन एच फोर्टी सेवन ए। ये दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा, एग्जाम में डायरेक्ट इसी तरीके से पूछे गए हैं और पूछे जाएंगे। अब आते हैं बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के बारे में थोड़ा जानते हैं हम। देखिए रोड बनाने का जो कार्य काम है वो तीन ऑर्गेनाइजेशन संभालती है नेशनल लेवल पे। एक तो है N H I, national highway authority of India, दूसरी है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन और तीसरी है पी डब्ल्यू डी। तो आपको ये पता नहीं होगा तो आप जान लीजिए। तो यहाँ बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन जो है वो बॉर्डर रीजन में रोड बनाती है और इसने बहुत ही उम्दा काम किए हैं भारत के साथ साथ जो एग्जाम में पूछे गए हैं। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने भूटान और म्यांमार में भी, भूटान और म्यांमार में भी रोड बनाया है, तो ये आपको याद रखना चाहिए। ये म्यांमार और भूटान को इन्होंने रोड बना के सप्लाई किया है और रोड लिंक किया है। अब आते हैं एक क्वेश्चन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट मैप से जुड़ा दिखा दूंगा मैं आपको। ये HIGHWAYS का लिंक है। नॉर्थ ईस्ट मतलब ईस्ट से वेस्ट और नॉर्थ से साउथ जो नेशनल हाईवे है वो एक दूसरे को कहाँ पे काटते हैं, तो आप यहाँ मैप देख सकते हैं डिटेल में। ये है झांसी, जहाँ मैंने रेड लिखा है, और झांसी में ये एक दूसरे को काटते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये सब पूछा गया है इसलिए मैंने यहाँ लिखा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाईवे भी खत्म हो गया, तो अगला जो है एयर ट्रांसपोर्ट। सबसे पहला एयर ट्रांसपोर्ट शुरू कब हुआ था? 1911 में। टाटा जो समूह है उन्होंने ही ये फैसिलिटी शुरू किया था। और इससे जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उसको देखेंगे हम। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पंचानवे में। अभी कुछ दिन पहले मैंने करंट अफेयर्स में बताया था, एयर इंडिया जो है, एयर इंडिया उसकी नीलामी के लिए गवर्नमेंट ने लगाया है एयर इंडिया को हंड्रेड परसेंट नीलामी के लिए, तो आपको ये ध्यान रखना है। Airport अथॉरिटी इंडिया उन्नीस सौ पचपन में बनाया गया Airport को रेगुलेट करने के लिए, एयर ट्रांसपोर्ट को रेगुलेट करने के लिए। अब आते हैं जो इससे एग्जाम में पूछे जाते हैं, कौन सा Airport कहाँ है। देखिए मैं इसको ऐसे ट्रिक से बताऊंगा कि आपको एकदम याद हो जाएगा एक ही बार में। देवी अहिल्याबाई होलकर Airport, देखिए अहिल्याबाई अगर आप हिस्ट्री पढ़े होंगे तो ये एमपी में ही थी, यहीं की थी, इंदौर की महारानी थी। तो इन्होंने यहाँ बनारस में काशी विश्वनाथ टेम्पल को भी काफ़ी डोनेट दिया था। तो अहिल्याबाई जो है ये एमपी की थी, तो ये एमपी, मैंने यहाँ एमपी लिखा है शॉर्ट में, मध्य प्रदेश, आप याद रखेंगे, ये आपको आराम से याद हो जाएगा। दूसरा जो है बेंगलुरु Airport, हर किसी को पता है बेंगलुरु में, लेकिन क्वेश्चन ऐसे नहीं आता है। क्वेश्चन आता है काम्पेगौड़ा Airport कहाँ है। ये सारे International airport है, आपको ध्यान रखना चाहिए। काम्पेगौड़ा जो है वो बेंगलुरु में है। आप बेंगलुरु के किसी भी व्यक्ति का नाम देखेंगे तो गौड़ा इस तरीके का रहता है, तो बेंगलुरु में क्या है, काम्पेगौड़ा है। अब आते हैं छत्रपति शिवाजी टर्मिनल, ये कहाँ के थे, तो ये मुंबई के थे, तो आपको ये जनरली याद हो जाएगा, ये मुंबई के थे तो मुंबई। लेकिन अगला जो है नेताजी सुभाष चंद्र बोस Airport, ये कहाँ हो सकता है, कोलकाता में। इस तरीके से आप इसको दिमाग में से, काम्पेगौड़ा, बेंगलुरु, इंदौर। अब आते हैं इंदिरा गांधी International airport, इसको भी पालम हवाई अड्डा कहते हैं, ये न्यू दिल्ली में है, ये भी आपको याद होगा। अब आते हैं चेन्नई पे, चेन्नई अन्ना या मीनाम्बकम, चेन्नई तो सबको याद है, बट अन्ना या मीनाम्बकम Airport जो है वो चेन्नई है। चेन्नई के नाम से आप अगर ठीक से सोचे तो ये रिलेटेड है, मीनाम्बकम या अन्ना, अन्ना भाई को कहते हैं, और उधर जो है अन्ना, अन्ना मदुरई को, अन्ना दुरई को कहा जाता था, इसलिए उनके नाम पे ये Airport का नाम है। तो ये चेन्नई में है, अन्नाई, अन्ना चेन्नई। गुरु रामजी दास Airport, तो ये जो थे गुरु रामजी दास सिखों के गुरु थे, और सिखों के गुरु रामदास जो थे दूसरे गुरु थे, तो ये अमृतसर Headquarter है इसका, मतलब Airport का। Airport ये है कहाँ इंटरनेशनल, ये अमृतसर में है। हमने यहाँ पे केरल में जितने भी Airport है, मैं अपने डेली करंट अफेयर्स में बताता हूँ कि केरल ही इंडिया का एक ऐसा स्टेट है जिसमें चार Airport हैं, इतने छोटे स्टेट में। और हाल ही में अभी जो वहाँ पे एक बीमारी कोरोना वायरस चीन की है, वो उसके दो मामले अभी तक पाए गए हैं, वो दोनों केरल में ही पाए गए हैं। तो केरल के जितने भी Airport हैं सबको हम लोग देखेंगे। आप इसकी PDF हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ले सकते हैं। पहला जो है कालीकट, कारीपुर, त्रिवेंद्रम, अरणमुला, कोचिन Airport, ये सारे जो हैं वो कहाँ से कहाँ के हैं, ये है सब केरल में। देखिए कोचिन तो पता है केरल में, कोचिन इंडिया का एक ऐसा Airport है पूर्ण रूप से सोलर एनर्जी से संचालित होने वाला ये Airport है कोचिन Airport. अरणमुला, त्रिवेंद्रम, त्रिवेंद्रम पुराना नाम है तिरुवनंतपुरम का था, इसलिए आपको ये याद रखना चाहिए। कालीकट या कोझिकोड, कारीपुर भी इसका एक अलग नाम है। कालीकट कारीपुर मैं एक जगह लिखा हूँ क्योंकि ये दोनों नाम एक ही जगह है। तो कालीकट और इसमें आपको भूलने वाला बस एक नाम है अरणमुला, तो आप इसको चार बार बोलेंगे ये खुद ही याद हो जाएगा। अरणमुला, कालीकट, त्रिवेंद्रम और कोचिन Airport सब केरला में है, तो आपको ये याद हो गया खुद ब खुद।
अब आते हैं GMR Hyderabad international airport. Hyderabad तो आपको याद होगा, बट अगर उसमें जीएमआर आ जाए तो उसको कैसे याद करेंगे? तो जीएमआर याद कर लीजिए, GMR Hyderabad, GMR Hyderabad, GMR Hyderabad. चलिए आगे होते हैं जयपुर इंटरनेशनल airport, राजस्थान आपको पता है। श्री श्रीनगर इंटरनेशनल airport कश्मीर में है, आपको पता है। चौधरी चरण सिंह इंटरनेशनल airport ये लखनऊ में है, यूपी वाले बच्चों को जरूर याद रखना चाहिए। और यूपी में एक और है, यहाँ बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में भी, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के पास बाबतपुर airport, तो लाल बहादुर शास्त्री airport उसका नाम है, नाम जरूर याद रखना है, लाल बहादुर शास्त्री, चूँकि बनारस के थे तो उन्हीं के नाम पे ये airport रख दिया गया। अब जो है चौधरी चरण सिंह इंटरनेशनल airport लखनऊ में है और बाबतपुर में जो airport है उसका नाम है लाल बहादुर शास्त्री। अब बात करते हैं अगला मैंगलोर airport, ये कर्नाटक के मैंगलोर में है। और सरदार वल्लभ भाई पटेल इंटरनेशनल airport तो ये अहमदाबाद में है। सरदार पटेल सरदार वल्लभ भाई पटेल की सबसे बड़ी मूर्ति जो है वो भी अहमदाबाद में है, तो आपको ये याद रखना चाहिए। चलिए अगला है गोवा इंटरनेशनल airport, ये इसको पूछा जाता है एग्जाम में। डबोलिम airport कहाँ है? तो डबोलिम है गोवा में, तो डबोलिम airport जो है वो गोवा में है। जयप्रकाश नारायण इंटरनेशनल airport कहाँ है? तो ये पटना में है, जो पटना बिहार के होंगे वो जानते हैं। लोकप्रिय गोपीनाथ बारदोलोई ये गुवाहाटी में है। गुवाहाटी में अभी नेशनल यूथ गेम्स का आयोजन हुआ था, तो आपको ये याद रखना चाहिए, तीसरे नेशनल यूथ गेम्स का आयोजन गुवाहाटी में हुआ था। तो लोकी लोकप्रिय गोपीनाथ बारदोलोई, आप इसको हिंदी वाले हैं तो हिंदी में नोट कर सकते हैं, वरना इसकी मैं PDF दे दूंगा। राजीव गांधी इंटरनेशनल airport कहाँ है? तो ये हैदराबाद में। हैदराबाद में हमने देख लिए एक जीएमआर airport था और एक राजीव गांधी airport था। नेताजी सुभाष चंद्र बोस कहाँ से रिलेटेड? तो कोलकाता में है। मीनाम्बकम कहाँ है? तो चेन्नई में है। वीर सावरकर airport कहाँ है? तो ये पोर्ट ब्लेयर में है। वीर सावरकर airport कहाँ है? पोर्ट ब्लेयर में। राजीव गांधी हैदराबाद। इसके साथ साथ जितने भी airport थे वो उनका सीरीज खत्म होता है। दोस्तों एक चीज़ मैं कहना चाहता हूँ, आप लोग कमेंट नहीं करते हैं, कमेंट करके ये जरूर बताएं आपको किस चैप्टर पर वीडियो चाहिए, कौन सी आपकी वीकनेस है, ताकि मुझे पता चले। कोई भी सब्जेक्ट हो, मैं आपको क्लियरली बताऊँ, हमारे इस चैनल पर हर सब्जेक्ट के हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी के सारे वीडियो अवेलेबल हैं, आप लोग देखिए, हर प्लेलिस्ट खोलिए, मैं लिंक भी दे दूंगा, आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाके देखिए, सारी तैयारी आपकी फ्री में, फ्री ऑफ कॉस्ट हो जाएगी। Thank you so much for watching till the end.